नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं सभी लोग। तो यार आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है जो trading में नए हैं या अभी अभी शुरू कर रहे हैं। तो मैं आपको Quantiply के बारे में बता देता हूँ। इससे पहले वीडियो में मैंने आपको नॉर्मली बताया था कि Quantiply से आप क्या क्या कर सकते हैं। इसमें मैं आपको फुल tutorial देने वाला हूँ कि आपको किस तरह से इसे यूज़ करना है। और ये ब्रोकर्स हैं, अगर इनमें से किसी भी ब्रोकर पे आपका अकाउंट है तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको लेके चलता हूँ मेन पेज पे। तो यार हम इसमें लॉगिन कर चुके हैं और ये जो प्लान है मेरा एक्सपायर हो चुका है, तो मैं रिन्यू प्लान पे क्लिक करके आपको एक बार दिखा देता हूँ। ये इसके कुछ प्लान्स हैं और इससे पहले आपको मैं ये क्लियर कर देता हूँ कि ये कोई भी प्रमोशन वीडियो नहीं है, मैं इसको खुद भी यूज़ कर रहा हूँ इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। और इसमें एक भी पैसा पे करने से पहले आपको बता देता हूँ कि आपको इसका सात दिन का ट्रायल वर्जन फ्री मिल जाता है, तो आप पहले उसको ट्राई कीजिएगा, उसके बाद में ही आपको सोचना है कि आपको इसमें अपना पैसा लगाना है या नहीं लगाना है। मैं आपको इसकी काम की चीज़ें बता देता हूँ कि इसको किस तरह से यूज़ करना है, ठीक है। इसमें इस प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे तो आप सीधा क्रिएट एल्गो वाले पेज पे आ जाएंगे। सबसे पहला स्टेप है कि आपको एल्गो का नाम रखना है। जैसे अ, मैं इसका रख देता हूँ कॉल बायर, ठीक है। अब इसमें इंस्ट्रूमेंट सेलेक्ट करना होगा, कोई भी इंस्ट्रूमेंट आप इन तीनों में से सेलेक्ट कर सकते हो, ऑप्शन या फ्यूचर्स। तो मैंने इसका नाम कॉल बायर्स रखा है तो कॉल ही लेंगे। बाय करना है, सेल करना है, ये आपको अपनी स्ट्रेटजी बनानी होगी। पर मैं आपको ये बेसिक सा स्टेप बता देता हूँ, जैसे कि आप बाइंग कर रहे हैं एक लॉट से, ठीक है, एट द मनी पे करते हैं, इन द मनी या ओटीएम, आप जो भी करते हैं हमेशा वो सेलेक्ट कर सकते हैं। मैंने इसमें आईटीएम वन सेलेक्ट कर दिया है और ये ऐड लैग पे क्लिक कर दिया है, ठीक है जी। तो इसमें पहला जो ऑप्शन है ये टारगेट सेट करने का है, आप इसको परसेंट वाइज कर सकते हैं या पॉइंट वाइज भी कर सकते हैं। मैं इसको परसेंटेज वाइज कर देता हूँ। ट्वेंटी परसेंट का टारगेट, टेन परसेंट का एसएल। ये जो ऑप्शन है ये है ट्रेलिंग एसएल का, इसको आप जो चाहें वो रख सकते हैं या फिर आप ना भी रखें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर आप अगर न्यू यूज़र हैं और या फिर trading में नए हैं तो मेरे ख्याल से आपको इसको यूज़ करना चाहिए, अच्छा फीचर है। मैं बस ये बता देता हूँ कि आप इसे यूज़ कैसे करेंगे। तो ये जैसे कि दो तरह से यूज़ हो सकता है, परसेंट वाइज या पॉइंट वाइज। तो मैं इसे परसेंट वाइज ही कर देता हूँ कि जब भी हमारा इंस्ट्रूमेंट टेन परसेंट मूव करे तो हमारा जो एसएल है वो फाइव परसेंट मूव कर जाए, ठीक है। इससे आपका लॉस कम होगा क्योंकि हमारा टारगेट ट्वेंटी परसेंट है, तो जैसे ही मार्केट टेन परसेंट आए ये फाइव परसेंट अप हो जाए। ये हमने सेव कर दिया है।
ये सारे ये फीचर दो लेग में काम आता है तो इसमें इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप दो लेग यूज़ करते हैं कॉल और पुट के लिए <clears throat> सॉरी, और उसमें एक लेग में एसएल हो जाता है तो दूसरे में मूव एसएल टू कॉस्ट कर, पे क्लिक करके आप इसे एक्टिवेट कर सकते हैं। ये आपका स्टार्ट टाइम है तो मेरे ख्याल से इसको आपको नौ पंद्रह ही रखना चाहिए और ये तीन पंद्रह ठीक है। इसकी आपको मेरे ख्याल से कोई ज़रूरत है नहीं क्योंकि आप अपना टारगेट यहाँ सेट कर चुके हैं और कोई भी स्टेप की आपको ज़रूरत नहीं है। वो इनकी ज़रूरत आपको तब पड़ेगी जब आप इसमें, अ, कोई टिपिकल एल्गो बनाएंगे। तो मैं सिंपली आपके लिए बस ये बना के दिखा रहा हूँ। एग्जिट ऑल ओपन पोजीशंस, ठीक है। अगर कोई एरर आता है किसी भी पोजीशंस को डिप्लॉय करने में, एल्गो को डिप्लॉय करने में, तो ये सारी पोजीशंस को एग्जिट कर देगा, जिससे कि आपको लॉस नहीं होगा। ये काफ़ी अच्छा फीचर है। एक दो बार मेरा लॉस हो गया था तो मैंने यूज़ किया, मुझे काम आया। सेव सेटिंग्स करने के बाद में आपको डे सेलेक्ट करना होगा कि ये जो स्ट्रेटजी है वो किस दिन आप यूज़ करते हैं, करने वाले हैं। तो मैं इसमें सारे